नमस्कार साथियों, आप लोगों का स्वागत है Gajkesari_bio classes में। और आज हम पढ़ेंगे कारकों का पृथक्करण का नियम, मेंडल का दूसरा नियम जो है, जो मोनोहाइब्रिड क्रॉस में दूसरा नियम। पहला हम नियम पढ़ चुके हैं प्रभाविता का नियम, अब हम पढ़ेंगे कारकों का पृथक्करण का नियम या युग्मकों की शुद्धता का नियम। ठीक है, तो अब देखते हैं इसमें। देखो इसमें मेंडल ने पहले क्या लिया, शुद्ध लंबा पौधा लिया और शुद्ध बौना पौधा लिया। ठीक है, शुद्ध बौना पौधा, शुद्ध लंबा पौधा जो था इसके जो दो कारक थे कैपिटल टी कैपिटल टी, इस शुद्ध बौना पौधा था उसमें भी दो कारक थे कैपिटल टी कैपिटल टी। इससे ये प्रदर्शित होता है कि ये कैसे हैं, समयुग्मकी हैं, ये भी समयुग्मकी हैं। क्यों है समयुग्मकी? क्योंकि इनसे जो युग्मक बनेंगे वो समान युग्मक बनेंगे, समान कारकों वाले युग्मक प्राप्त होते हैं। ऐसे ही शुद्ध बौना पौधे से भी जो समान कारकों वाले ही युग्मक प्राप्त होते हैं, इसलिए ये समयुग्मकी शुद्ध बौने पौधे या शुद्ध समयुग्मकी लंबा पौधा कहलाते हैं। अब जब इनके बीच में हम क्रॉस कराते हैं तो एफ वन पीढ़ी में हमें कैसे प्राप्त होते हैं, विषम युग्मकी या संकर लंबा पौधा प्राप्त होता है। इसमें क्या होता है कि इसमें जो युग्मक हैं, इसमें जो कारक हैं वो अलग-अलग कारक हैं। ठीक है, अलग-अलग कारक होते हैं। तो यहाँ तक तो प्रथम नियम के अनुसार, और ये जो प्रभाविता का जो प्रभाविता के नियम में हमने पढ़ लिया था, और जो प्रभावी लक्षण होता है वही अपने को प्रदर्शित कर पाता है। अप्रभावी लक्षण जो स्मॉल टी है, अप्रभावी लक्षण जो है बौना पौधा, बौना लक्षण, वो अपने आप को खुद स्वयं को प्रदर्शित नहीं कर पाता है। ठीक है, यहाँ तक तो हमने प्रभाविता के नियम में पढ़ लिया था, समझ लिया था। आज हम पढ़ रहे हैं कारकों का पृथक्करण का नियम। अब देखिए इसमें पृथक्करण ये होता है, कारकों के पृथक हो जाते हैं, अलग हो जाते हैं। समयुग्मकी है तो इसमें भी कारक एक दूसरे के पृथक हुए हैं और समान युग्मक बने हैं, समान कारक वाले युग्मक बने हैं। शुद्ध बौना पौधा है, इसमें भी कारक एक पृथक हुए हैं, लेकिन चूंकि समान है इसलिए समान कारक वाले युग्मक पैदा हुआ है। लेकिन विषम युग्मकी में दोनों कारक एक अलग अलग हैं, और जब ये एक दूसरे से अलग होते हैं, युग्मक बनाते हैं, युग्मक बनाते हैं तो दोनों कारक एक दूसरे से अलग हो जाते हैं, और एक कारक में एक कारक, एक युग्मक में एक कारक, दूसरे युग्मक में दूसरा कारक चला जाता है। जब ये जो कारक हैं विषम युग्मकी संकर लंबे पौधे में जो कारक हैं ये अलग-अलग कारक हैं, और ये जब अलग-अलग कारण हैं और साथ-साथ हैं, लेकिन जब इनके युग्मक बनते हैं तो ये एक दूसरे से अलग हो जाते हैं और अलग-अलग युग्मक में चले जाते हैं। इस कारण कारक एक दूसरे से पृथक हो जाते हैं, अलग हो जाते हैं। इसी को हम कारकों का पृथक्करण का नियम कहते हैं। क्योंकि क्योंकि युग्मक जो है वो उसमें केवल एक ही कारक जाता है, दूसरे युग्मक में भी केवल एक ही कारक जाता है, तो केवल इसमें कैपिटल टी है, इस वाले युग्मक केवल स्मॉल टी है, दोनों में केवल एक ही कारक है, एक ही कारक है, इसलिए ये क्या होता है कि शुद्ध युग्मक होता है। ये भी शुद्ध युग्मक है क्योंकि इसमें एक कारक है तो ये शुद्ध युग्मक है, इसमें एक कारक है तो ये भी शुद्ध युग्मक है। ठीक है, ये परेशान कर रही है गाड़ी, हॉर्न बजा रही है।
तो अब तो इसमें अब हम समझते हैं कि जो कारक हैं वो एक दूसरे से अलग हो गए हैं, इसलिए कारकों का पृथक्करण का नियम है। युग्मकों की शुद्धता के नियम में क्या बताते हैं कि युग्मक जो है उसमें केवल कैपिटल टी क्या है, दूसरे युग्मक केवल स्मॉल टी क्या है, केवल कैपिटल टी है, केवल स्मॉल टी है, इसलिए ये युग्मक जो एकदम शुद्ध है, ये एक युग्मक जो है वो एकदम शुद्ध है। तो युग्मक जो है एकदम शुद्ध हो जाते हैं इसमें, क्योंकि जो कारक हैं एफ वन पीढ़ी में जो पौधा था उसमें जो कारक थे वो एक दूसरे से अलग हो जाते हैं और युग्मक में एक एक युग्मक में एक कारक जाता है, दूसरे युग्मक में दूसरा कारक जाता है। तो जो युग्मक हैं वो प्योर रूप से पूर्ण रूप से शुद्ध होते हैं, इसलिए इसे युग्मकों की शुद्धता का नियम भी कहते हैं। ठीक है, जब इन युग्मकों ऐसी एफ वन पीढ़ी वाले ऐसे पौधों के विषम युग्मकों की संकर लंबे पौधों के बीच में जब दो संकर लंबे पौधे लेते हैं और उनके बीच में क्रॉस कराते हैं तो एफ टू पीढ़ी जनरेशन में इस प्रकार capital T capital T small T small small capital T small T capital T small T small T small T, so capital T capital T वाला एक और इस कैपिटल टी स्मॉल टी वाले दो और स्मॉल टी वाले एक, इस प्रकार हमें पौधे प्राप्त होते हैं। तो इसमें जो अनुपात है शुद्ध पौधों का जो अनुपात है, शुद्ध लंबा पौधा, शुद्ध बौना पौधा, शुद्ध लंबे पौधे और बौने पौधे का जो अनुपात है वो एक निश्चित अनुपात है। ठीक है, तो ये हमें निश्चित अनुपात कैसे प्राप्त हुआ, क्योंकि इसमें जो कारक हैं वो एक दूसरे से अलग हो गए, शुद्ध युग्मक बन गए। इन युग्मकों के कारण ही हमें ये शुद्ध लंबे पौधे और शुद्ध बौने पौधे प्राप्त हुए हैं। जबकि पहले एफ वन पीढ़ी में ये दोनों कारक एक साथ साथ थे, इनका मिश्रण नहीं हो पाया था, इसीलिए ये दोनों आगे एफ टू पीढ़ी में अलग अलग हमें दिखाई दिए। इसीलिए हम इसको क्या कहते हैं, पृथक्करण का नियम कहते हैं, क्योंकि जबकि ये कारक एक साथ थे, साथ साथ थे, इनका मिश्रण नहीं हो पाया, इसीलिए एफ टू पीढ़ी में ये अलग अलग हो गए और अलग अलग होने के कारण शुद्ध रूप में हमें जनक की भांति शुद्ध रूप में हमें प्राप्त हुए, इसीलिए इसे हम पृथक्करण का नियम कहते हैं। तो हमने तीन बातें आपको बताई। एक तो जो कारक होते हैं वो जो कारक होते हैं वो एक दूसरे से अलग हो जाते हैं, कारकों के पृथक्करण का नियम कहलाता है। दोनों कारक जो है एक दूसरे अलग होने के कारण युग्मक में केवल एक ही कारक जाता है, इस कारण युग्मक जो है वो एकदम शुद्ध हो जाते हैं, युग्मकों की शुद्धता का नियम कहलाता है। एफ टू पीढ़ी में जो कारक हैं उनसे एक निश्चित अनुपात में हमें शुद्ध पौधे प्राप्त होते हैं, या अलग अलग भिन्न दोनों कारक हैं विपरीत कारक, वो एक निश्चित अनुपात में हमें प्राप्त होते हैं, इसलिए हम इसे पृथक्करण का नियम कहते हैं, क्योंकि यहाँ कारक दोनों एक दूसरे से अलग हो चुके हैं। लंबा पौधे वाला अलग कारक हो गया, बौने पौधे वाला अलग कारक हो गया, इसलिए लंबा पौधा अलग हमें दिखाई मिलेगा और पौधा पौधा अलग मिलेगा, इसलिए इसे पृथक्करण का नियम भी कहते हैं। ठीक है, तो इस प्रकार तो हमने आपको समझाते कि युग्मकों की शुद्धता का नियम क्यों कहते हैं इसे, क्योंकि इसमें युग्मक शुद्ध रूप में होते हैं, या तो उसमें कैपिटल टी होगा या फिर उसमें केवल स्मॉल टी होगा। ये पृथक्करण का नियम क्यों कहते हैं, क्योंकि एफ टू पीढ़ी में हमें शुद्ध, शुद्ध दोनों जो लक्षण हैं वो एक दूसरे से अलग हो गए, दोनों कारक एक दूसरे से अलग हो गए, इस कारण शुद्ध रूप से अलग रूप से हमें लंबे पौधे प्राप्त हुए और बौने पौधे हमें शुद्ध रूप से प्राप्त हुए हैं, दोनों कारक हमें अलग हो गए हैं, इसलिए पृथक्करण का नियम कहते हैं। ठीक है, तो ये और युग्मकों की शुद्धता क्यों कहते हैं, क्योंकि युग्मक शुद्ध हो गए। ठीक है, तो इस प्रकार ये आज का ये टॉपिक समाप्त होता है, कारकों का पृथक्करण का नियम, युग्मकों की शुद्धता का नियम या पृथक्करण का नियम जो मेंडल के द्वारा दिया गया मोनोहाइब्रिड क्रॉस में ये दूसरा नियम है। पहला नियम हमने प्रभाविता का नियम पहली वीडियो में समझा दिया, दूसरी वीडियो में आज हमने पृथक्करण का नियम समझा दिया। अब तीसरी वीडियो में आपको आ, आ, क्या समझाएंगे, इनकम्प्लीट डोमिनेंस समझाएंगे, अप्रभाविता का नियम समझाएंगे, इनकम्प्लीट डोमिनेंस का अपूर्ण प्रभाविता का नियम हम समझाएंगे। ठीक है, तो इस प्रकार आज का वीडियो यहीं समाप्त करते हैं और नेक्स्ट नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं। अगर आपको हमारा वीडियो समझ में आता हो, बढ़िया लगता हो, समझ आपको हमारा समझ अच्छा लगता हो तो आप हमें वीडियो को लाइक कीजिए, समझा और शेयर कीजिए, हमारे वीडियो शेयर कीजिए और पहली बार मेरे चैनल से जुड़े हैं तो इसे सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। धन्यवाद।